नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे U A E, United Arab Emirates, जो कि मिडिल ईस्ट में है। दोस्तों यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में सेवन एमिरेट्स आते हैं, जैसे कि दुबई, अबू धाबी, शारजा, और जिसमें से कि पर्यटक की जो पहली पसंद है वो है दुबई और उसके बाद अबू धाबी। दोस्तों दुबई से आप डेढ़ दो घंटे बाई रोड जर्नी करके अबू धाबी पहुंच सकते हैं और दुबई से आप शारजा जाना चाहें तो पैंतालीस मिनट में बस से बाई रोड आप शारजा भी जा सकते हैं। और जहां से दुबई में बस मिलती है अबू धाबी जाने के लिए या शारजा जाने के लिए, उस जगह का नाम है अल गुबेबा। अल गुबेबा से आपको बस मिलेगी इन दोनों तरफ जाने के लिए। दोस्तों दुबई पहुंचते ही आप एक ट्रैवल कार्ड बनवा लें, जो कि आपको मेट्रो में भी चलेगा और आपका बस में भी चलेगा, एक ही कार्ड आपका काम करेगा। दोस्तों यहाँ का दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट वर्ल्ड के बिजिएस्ट एयरपोर्ट में से एक एयरपोर्ट है, जो कि बहुत सुंदर है। और यहाँ की जो घरेलू एयरलाइन है उसका नाम है एमिरेट्स एयरलाइन। दोस्तों दुबई की कुल जनसंख्या का सिर्फ पंद्रह परसेंट लोग वहाँ के अपने लोग हैं या शेख हैं, बाकी पिचासी परसेंट बाहर के देशों से आए हुए लोग हैं जो यहाँ के बसे हैं या जो वहाँ काम कर रहे हैं। उनमें से ख़ास तौर पे इंडिया से पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, फिलीपींस और साउथ अफ्रीका के लोग हैं। दोस्तों यहाँ की लोकल लैंग्वेज है अरेबिक, इसके अलावा इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, तकरीबन ये सारी लैंग्वेज सभी जगह चलती हैं। दोस्तों दुबई एक मुस्लिम देश है, इसलिए यहाँ पर शरिया कानून लागू होता है जो कि बहुत सख्त कानून है। बट मिडिल ईस्ट या दूसरे मुस्लिम देशों की तरह यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है कि लेडीज़ को बुर्का पहनना है या ड्राइव नहीं कर सकते या पिक्चर नहीं जा सकते। यहाँ बहुत वेस्टर्न कल्चर देखने को मिलता है। बेशक उनके जो अपने लोग हैं वो इस चीज़ को नहीं करते, बट फॉरेनर्स या बाहर से जो भी टूरिस्ट आता है वो आपको जो फॉरेनर्स मिलेंगे वहाँ वेस्टर्न ड्रेसेस पहने हुए मिलेंगे, बीचेस पे नहाते हुए मिलेंगे। उस चीज़ में यहाँ कोई सख्ती नहीं है। बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि जाने से पहले आपको पता होनी चाहिए। हैं तो बहुत सारी, बट मैं दो चार चीज़ें आपको बता देता हूँ जल्दी जल्दी। जैसे कि आप कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसेज या बिल्डिंग्स हो वहाँ के फ़ोटोग्राफ्स नहीं खींच सकते, आपके पास अगर इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस है और आप ड्राइविंग कर रहे हैं और आपने अगर रेड लाइट जंप कर दिया तो आप पे बहुत भारी पेनल्टी लग जाएगा। इसके अलावा दोस्तों कूड़ा करकट डस्टबिन में ही डालें। अगर स्मोकिंग एरिया है तो ही सिगरेट पिएं और सिगरेट को बुझाने के बाद भी सड़क पे ना फेंकें, नहीं तो बहुत ज़बरदस्त पेनल्टी लगती है दोस्तों। और इसके अलावा आप किसी भी लड़की का और औरत का फ़ोटोग्राफ्स नहीं खींच सकते। और अगर आप अनमैरिड लड़के लड़की हैं जिनकी शादी नहीं हुई है तो वो एक साथ वहाँ नहीं रह सकते। दोस्तों दुबई के मौसम की अगर बात करें तो पूरे साल ही गर्मी रहती है, ह्यूमिडिटी रहती है। अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो शायद आपको कभी बारिश देखने को मिल सकती है वहाँ पर। और वहाँ की करेंसी है दोस्तों यू ए ई दिरहम, जो कि इंडियन करेंसी के मुकाबले तकरीबन बीस रुपये का है, मतलब हमारे बीस रुपये और उनका एक दिरहम। और इसके अलावा आपको वहाँ पर सिम कार्ड पहुँचते के साथ कहीं भी आप ले सकते हैं। थोड़ा महंगा होता है मगर आसानी से मिल जाता है, जिसमें कि कॉल और डेटा वगैरह सब रहता है। टाइम डिफरेंस दोस्तों इंडिया के मुकाबले डेढ़ घंटा पीछे है, मतलब कि अगर हमारे यहाँ दोपहर के डेढ़ बज रहा है तो वहाँ पर दोपहर के बारह बज रहे होते हैं। दोस्तों इंडिया के किसी भी बड़े शहर से आप तीन से लेके पाँच घंटे में दुबई पहुंच जाएंगे। दिल्ली से तकरीबन तीन सवा तीन घंटे लगते हैं, जहां के लिए आपके पास यू ए ई वीज़ा होना चाहिए, रिटर्न टिकट होनी चाहिए, होटल की रिज़र्वेशन होना चाहिए। अगर आपका कोई रिश्तेदार या दोस्त वहाँ रहता है तो उसका इनविटेशन लेटर भी चलेगा। दोस्तों दुबई दो भागों में बटा हुआ है, एक तरफ है बर दुबई, एक तरफ है डेरा दुबई, और दोनों तरफ ही आपको अच्छे अच्छे होटल मिल जाएंगे आपकी आवश्यकता अनुसार, छोटे से छोटे, बड़े से बड़े। और दोनों तरफ ही इंडियन रेस्टोरेंट्स भी हैं बहुत सारे, प्योर वेज भी आपको आराम से अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको गोल्ड लेना हो तो दुबई में गोल्ड सूक चाहिए, जहाँ की बहुत सारी दुकानें हैं गोल्ड की और बेशुमार सोना लदा हुआ है वहाँ पर। उसके बाहर अगर आप निकलेंगे तो आपको बहुत अच्छे अच्छे स्पाइसेस और ड्राई फ्रूट्स की शॉप, इत्र, वहाँ के दुबई का इत्र बहुत मशहूर होता है, वो वहाँ की केसर आपको मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों दुनिया की सबसे ऊंची इमारत burj khalifa वहाँ पर है, दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल dubai mall वहाँ पर है, दुनिया का एकमात्र seven star hotel al Arab hotel वहाँ पर है। दोस्तों आपको ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.